आखिरकार एलन मस्क की टेस्ला भारत के अंदर पच्चीस हजार करोड़ का निवेश प्लान के साथ उतरी है। जानेंगे टेस्ला ने टीम भेजी है, इसके क्या मतलब है और आखिर टेस्ला भारत की शर्तों पर क्यों तैयार हुआ है। तो वहीं दूसरी तरफ रात में भारत ने ऐसी कौन सी मिसाइल दागी है जिसने पड़ोसियों को टेंशन में डाल दिया है। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर एक ट्वीट देख रहे हैं और ये ट्वीट एलन मस्क के द्वारा किया गया था दो हज़ार अठारह में, जब इनसे किसी ने सवाल किया था कि आप अपनी कंपनी भारत में कब ला रहे हैं, तब इन्होंने कहा था कि हम तो भारत में आना चाहते हैं, लेकिन गवर्नमेंट के कुछ नियम हैं और वो नियम हमें सूट नहीं कर रहे हैं। हम कोशिश कर रहे हैं जितनी जल्दी हो सके हम आपके देश में आएंगे। उसके बाद फिर दो हज़ार उन्नीस में भी उन्होंने इस बात को दोहराया कि हम कोशिश कर रहे हैं और हम जल्दी ही आपके देश में आएंगे। काफ़ी लंबे समय से एलन मस्क भारत के बाजार में एंट्री लेना चाहते थे, लेकिन भारत के बाजार में एंट्री लेना इतना आसान नहीं था। इसलिए आसान नहीं था क्योंकि भारत सरकार अपने कुछ नियम वगैरह रख रही थी। भारत सरकार ने उस समय ये कहा था कि जो भी इलेक्ट्रिक वाहन हमारे देश में आएंगे, खास तौर पर जो ये लग्जरी कारें हैं, इनमें आपको एक सौ प्रतिशत टैक्स देना होगा। एक सौ प्रतिशत टैक्स के बाद कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। बहुत ज़्यादा बढ़ने की वजह से एलन मस्क ने उस समय कहा था कि नहीं जी, हम आपको इतना ज़्यादा नहीं देने वाले हैं, चालीस प्रतिशत अगर आप टैक्स लेना चाहो तो हम देने को तैयार हैं, क्योंकि एक सौ प्रतिशत टैक्स लगने के बाद तो ये बहुत महंगा हो जाएगा और हमारी गाड़ियां फिर बिकेंगी नहीं, तो ये किसी काम का रहेगा नहीं। उसके बाद काफ़ी लंबी बातचीत चलती रही। भारत सरकार ने ये भी ऑफर दिया कि देखिए, अगर आपको छूट चाहिए तो आप ऐसा कर सकते हैं कि आप हमारे देश में आकर निवेश करिए, हमारे यहाँ फैक्ट्रियाँ लगाइए और प्लांट लगाकर फिर यहाँ पर आप छूट लीजिए। उस समय टेस्ला मानने को तैयार नहीं था और समझ लीजिए आप दो हज़ार सत्रह से बातें करते करते दो हज़ार चौबीस की नौबत आ गई। अब स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए जिसमें कहा जा रहा है कि टेस्ला अपनी टीम भेज रहा है भारत, ताकि भारत में कहाँ पे प्लांट लगेगा इसको लेकर ये बातचीत करने पहुंचे हैं। टेस्ला कारों का इंतजार जितना भारतीयों को था उतनी ही बेसब्री अब टेस्ला कार कंपनी को भी है और अब ये इंतजार खत्म होने जा रहा है। जल्द ही टेस्ला कारों की मैन्युफैक्चरिंग भारत में होगी। भारत की शर्तों पर एलन मस्क अपनी कार प्लांट लेकर यहाँ आ रहे हैं और रिपोर्ट के मुताबिक इसी महीने टेस्ला की टीम भारत पहुंच रही है। ये टीम भारत में इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने के लिए जगह की तलाश करेगी। साल 2017 से ही भारत सरकार और टेस्ला के बीच में बातचीत चल रही है। शुरू में तो इन्होंने शर्तें मानने से मना कर दिया था, पर अब जाकर स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं, भारत में दो से तीन बिलियन डॉलर यानी कि करीब सोलह से पच्चीस हजार करोड़ रुपए का निवेश करने की तैयारी कर रही है। ऐसा माना जा रहा है कि टेस्ला की टीम का फोकस है महाराष्ट्र, गुजरात और तमिलनाडु। टेस्ला इन तीन राज्यों में अपनी फैक्ट्री लगाना चाहती है। ऐसा इसलिए क्योंकि तीनों ही राज्य समंदर के किनारे हैं, जिससे कारों का एक्सपोर्ट आसान हो जाएगा। आपको बता दें, भारत सरकार और टेस्ला के बीच अब नए नियम के अनुसार क्या है, एक तो ये अपना प्लांट बनाएंगे यहाँ पर, इसी वजह से इनको टैक्स में छूट दी जा रही है। दूसरी चीज़ ये है कि शुरुआती दौर में ये छोटी कारें बनाएंगे ताकि यहाँ पर छोटी कारों को बेचा जा सके। अब यहाँ पर कुछ लोग ये भी कहेंगे कि अचानक से भारत सरकार ने ऐसा निर्णय क्यों लिया, भारत की कंपनियों को आगे आने देते तो वो ज़्यादा अच्छा रहता। फिलहाल के लिए अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल मार्केट को देखेंगे तो टाटा मोटर्स का यहाँ पे दबदबा है, पर भारत का एक टारगेट है और टारगेट है 2030। 2030 तक भारत चाहता है कि मार्केट में 30% इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ हो और ये 30% इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ होने के लिए भारत को ज़्यादा से ज़्यादा ईवी के निवेश चाहिए और ईवी के निवेश भारत बढ़ाना भी चाहता है। इसलिए भारत ने अपने ईवी के पॉलिसी में भी कुछ बदलाव किए हैं ताकि दुनिया भर से भारत के इलेक्ट्रिक व्हीकल मार्केट में भी निवेश आए। खैर, अब ये टेस्ला यहाँ पर और भी कारण से भारत की शर्त मानने को मजबूर हो गया है। सबसे बड़ा कारण है चाइना, जिस चाइना पर टेस्ला बहुत ज़्यादा उछलता था, इसलिए क्योंकि चाइना में इसकी फैक्ट्रियां थी, बहुत बड़ा निवेश था, बहुत कुछ था। लेकिन चाइना ने अब एप्पल को और टेस्ला को दोनों को ही नकारना शुरू कर दिया है। शुरुआती दौर में इन्होंने इन कंपनियों को अपने देश में जगह दी ताकि इनका निवेश आए, ताकि ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर बना दे, इनके साथ काम करके सारी चीज़ों को सीख सकें। एक बार सब कुछ हो गया तो अब ये अपनी गाड़ियों को प्रमोट कर रहे हैं, अपनी कंपनियों को प्रमोट कर रहे हैं। एप्पल और टेस्ला दोनों के केस में ये देखने को मिल रहा है कि चाइना में अब जो लॉस हो रहा है, चाइना से ये भागकर दूसरे मार्केट में आना चाहते हैं और यही वजह है कि इन्होंने भी आखिरकार गवर्नमेंट की बात मान ली है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ भारत ने एक और नया धमाका किया है और भारत ने ये धमाका रात में किया है। कुछ इस अंदाज में किया कि पानी में कई सारे युद्धपोत तैनात थे, अपने इस मिसाइल को देखने के लिए। भारतीय सेना के रणनीतिक फोर्स कमांड ने नई पीढ़ी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम का रात के समय में सफल परीक्षण किया है। इस दौरान ओडिशा तट पर डीआरडीओ के अधिकारी भी मौजूद थे। बताया जा रहा है कि ये परीक्षण सफल रहा। रास्ते में कई जहाजों ने इसकी निगरानी भी की। परमाणु बम गिराने में सक्षम ये मिसाइल भारत की सबसे आधुनिक मिसाइलों में से एक है। इसे अग्नि सीरीज के पुरानी पड़ चुकी अन्य मिसाइलों को हटाने के लिए बनाया जा रहा था, लेकिन बनते बनते अब ये मिसाइल इतनी खास हो चुकी है कि इसे हटाने के लिए नहीं बल्कि अब इसे भी अग्नि सीरीज की अग्नि फैमिली का एक मेंबर माना जा रहा है। भारत की इन मिसाइलों के परीक्षण को देखते हुए चाइना ने अपने जासूसी जहाजों को हिंद महासागर में क्यों तैनात किया था, कारण जानेंगे। अग्नि प्राइम बहुत खास है और इसे पाकिस्तान किलर मिसाइल भी कहा जाता है क्योंकि इसकी रेंज है 1000 से 2000 किलोमीटर। पूरे पाकिस्तान में कहीं भी परमाणु तबाही मचाने की क्षमता रखती है। विशेषज्ञों का कहना है कि इस अग्नि पी मिसाइल को पृथ्वी, अग्नि वन, अग्नि टू परमाणु मिसाइलों को रिप्लेस करने के लिए बनाया गया था, लेकिन अब किसी भी मिसाइल को ये रिप्लेस करने नहीं जा रही है क्योंकि ये काफी आधुनिक फीचर इसमें शामिल कर लिए गए हैं। कहा जा रहा है कि इसमें लेटेस्ट नेविगेशन सिस्टम लगा है और ये कनस्तर सिस्टम के जरिए दागी जा सकती है, मतलब रेल से, रोड से कहीं भी ले जाया लाया जा सकता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि दागने के बाद भी ये मिसाइल बीच रास्ते से अपना रास्ता बदल सकती है। यही वजह है कि इसे मार गिराना आसान नहीं है। इसे बनाया क्यों गया था? इसे बनाया गया था दूसरे देशों के यानी दुश्मन देशों के परमाणु हथियारों को नष्ट करने के लिए। जहां जहां परमाणु हथियारों का सेंटर है उसे परमाणु हमले से ही तबाह करने के लिए काउंटर फोर्स डॉक्ट्रिन का हिस्सा बताया गया था। वैसे आपको बता दें, विशेषज्ञ कहते हैं कि अग्नि पी की रेंज जो है 2000 किलोमीटर है, तो चीन के कई इलाकों में भी ये तबाही मचाने की क्षमता रखता है। अगर किसी रणनीतिक स्थान से इसे दागा जाए तो चीन के आर्थिक पावर हाउस कहे जाने वाले शहरों चेंगदू, सिचुआन, हांगकांग तक भी ये हमला कर सकता है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।